हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube channel Gyan RBL में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लेकर के आ चुके हैं आपके लिए उत्तर प्रदेश स्पेशल के 25 क्वेश्चन की सीरीज दोस्तों। ठीक है, आपको पता है कि हम रेगुलर 25-25 क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं दोस्तों UP SPECIAL के। ठीक है, तो देखिए इस बार भी हम लेकर के आए हैं आपके लिए 25 क्वेश्चन और ये हमारा 25 क्वेश्चन के सेट का ये नौवां पार्ट होगा दोस्तों। इसके पहले हमने 8 पार्ट करवा दिया, अगर आपने नहीं देखा है तो देख सकते हैं दोस्तों। देखिए इसकी खास बात क्या है कि हम इसमें वन लाइनर क्वेश्चन लेते हैं क्योंकि ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट ना हो चार ऑप्शन में दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नाइन्थ नंबर टेस्ट। चलिए देखिए, इसके पहले हमने पूरे 200 क्वेश्चन कर लिए थे दोस्तों, 8 टेस्ट में 25-25 क्वेश्चन करके। अब हमारा नौवां टेस्ट है दोस्तों। तो नौवां टेस्ट है, इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थापत्य कला के प्राचीनतम मौर्यकालीन नमूने प्राप्त हुए हैं दोस्तों। तो किस जिले से दोस्तों? सारनाथ, कौशाम्बी और कुशीनगर दोस्तों। सारनाथ में आपको पता है दोस्तों कि जो आपका लाट है दोस्तों वहीं से लिया गया है दोस्तों। ठीक है, सारनाथ बहुत ही फेमस है, ये वाराणसी में पड़ता है दोस्तों। ठीक है, वाराणसी में पड़ता है। कौशाम्बी और कुशीनगर आप जानते ही दोस्तों, कुशीनगर से संबंधित दो चीज़ें आप याद रख लेना हमेशा दोस्तों कि यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाया जा रहा है दोस्तों। ठीक है, जिसको अंतर्राष्ट्रीय मानक दर्जा मिल गया कसया को दोस्तों। ठीक है, और दूसरी चीज़ क्या है, यहाँ पर प्रथम ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय खोला जा रहा है दोस्तों। क्या? भारत का प्रथम ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय भी खोला जा रहा है दोस्तों कुशीनगर में। तो दो चीजें कुशीनगर से आपको जरूर याद रखनी दोस्तों हमेशा। चलिए अगला क्वेश्चन है, मंदिर निर्माण कला का विकास किस काल में हुआ दोस्तों? ठीक है, जो मंदिर निर्माण की जा रही है दोस्तों, इस कला का विकास किस काल से हुआ था दोस्तों? तो गुप्त काल से दोस्तों। किस काल से? गुप्त काल से दोस्तों। ठीक है, चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों। उत्तर प्रदेश में गुप्तकालीन मंदिरों के साक्ष्य मिलते हैं दोस्तों, कहां से मिलते हैं गुप्तकालीन? इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। पहला है देवगढ़ मंदिर, कहां पड़ता है? झांसी में दोस्तों। दूसरा है भीतरगांव मंदिर दोस्तों, कानपुर में। भीतरगांव बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसको आईएमपी लगा लेना दोस्तों। ठीक है, और अगला है कि भीतरी मंदिर दोस्तों कहां पड़ता है? गाजीपुर। ठीक है, गाजीपुर। तो गाजीपुर से दोस्तों याद रखेंगे, यहाँ पर क्या है दोस्तों, एकमात्र क्या है, अफीम फैक्ट्री दोस्तों। ठीक है, गाजीपुर में क्या है, अफीम फैक्ट्री दोस्तों। ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सरकी शैली का उत्कृष्ट नमूना है दोस्तों, कौन सा? अटाला मस्जिद। और ये क्वेश्चन भी पूछा गया कि अटाला मस्जिद कहाँ स्थित दोस्तों, तो कहाँ स्थित है? जौनपुर में दोस्तों। और किस शैली का नमूना है? तो सरकी शैली का दोस्तों। किसका? सरकी शैली का नमूना है और जौन जौनपुर में क्या है, स्थित है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में मुगल शैली का सर्वोत्तम नमूना है दोस्तों, सबको पता है क्या है, ताजमहल दोस्तों। ताजमहल क्या है, अजूबा में भी इसको गिना जाता है दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ताजमहल याद रखेंगे क्या है, मुगल शैली का दोस्तों। अगला है उत्तर प्रदेश में लखनऊ शैली का विशुद्ध नमूना है दोस्तों, ठीक है। तो क्या है दोस्तों लखनऊ शैली का क्या विशुद्ध नमूना है दोस्तों? तो बड़े इमाम बाड़े का जो हाल है दोस्तों वो लखनऊ शैली में बना हुआ है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला है मुगल का चित्रकला की नींव किसने रखी दोस्तों? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मुगल चित्रकला की नींव किसने रखी दोस्तों, ठीक है। तो देखिए हुमायूं ने नींव रखी थी चित्रकला की दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे हुमायूं ने केवल नींव रखी थी दोस्तों, शुरुआत की थी, मगर सबसे ज्यादा काम किसने किया है चित्रकला पर दोस्तों? तो जहांगीर ने। इसीलिए जहांगीर के काल का बोलते हैं मुगल चित्रकला शैली का स्वर्णकाल कहा जाता है। किसके काल को दोस्तों? जहांगीर के काल के, क्योंकि इन्होंने चित्रकला के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान अपना दिया था दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला है लखनऊ चित्रकला शैली के जनक माने जाते हैं दोस्तों। ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में, लखनऊ चित्रकला शैली के जनक माने थे, very very important, Asit Kumar Haldar दोस्तों। कौन? असित कुमार हलदार दोस्तों लखनऊ चित्रकला शैली के जनक माने जाते हैं, जन्मदाता माने जाते हैं दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों 10 नंबर क्या है कि उत्तर प्रदेश के चित्रकला विकास में ग्राफिक विद्या की शुरुआत किसने की? देखिए जो पहले चित्रकला थी दोस्तों उसमें ग्राफिक विद्या की शुरुआत कर दी, किसने कर दी दोस्तों? ललित मोहन सेन ने दोस्तों। किसने? ललित मोहन सेन ने। ये भी आईएमपी क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। चलिए इसको याद रखेंगे, ऐसे क्वेश्चन आपके घराने से और इस तरह से पूछा जाते दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कव्वाली, तराना आदि शैलियों की खोज किसने की दोस्तों? तो अमीर खुसरो ने। अमीर अमीर खुसरो को आप जानते होंगे दोस्तों, ये खड़ी बोली के जनक भी हैं दोस्तों। किसके? खड़ी बोली के जनक भी कहते हैं दोस्तों। और इनका नाम तोताए हिंद है और इनका जन्म एटा, ठीक, ये क्वेश्चन आपके यूपी पुलिस में पूछा गया था कि अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ, तो उसमें ऑप्शन में क्या था? एटा दोस्तों, ठीक। तो एटा हमने सही किया था, ठीक, तो एटा क्या करना, सही करना दोस्तों। और एक चीज याद रखना है कि इनका देखिए एटा से कास कासगंज काट दिया गया दोस्तों, ठीक, कासगंज, तो कासगंज अगर आता तो कासगंज करना दोस्तों, कासगंज के पटियाली नामक ग्राम में हुआ था इनका जन्म। चलिए अगला क्वेश्चन, तबला व सितार के आविष्कारक माने जाते हैं दोस्तों, तो कौन? अमीर खुसरो दोस्तों। तबला व सितार के भी आविष्कारक अमीर खुसरो ही माने जाते हैं दोस्तों। अमीर खुसरो बहुत ही बुद्धिमान दोस्तों, बहुत ही बहुमुखी थे दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला है कि मंदिरों में संगीतबद्ध अर्चना पद्धति की शुरुआत किसने की? देखिए जो मंदिरों में जो घंटी वंटी बजती दोस्तों, संगीत की तरह से एकदम अर्चना की जाती है, आराधना की जाती है दोस्तों भगवान की, वो शुरुआत किसने की? तो आपको पता होना चाहिए किसने, वल्लभाचार्य जी ने। किसने दोस्तों? वल्लभाचार्य जी ने इसकी शुरुआत की। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसने ध्रुपद धमार राग का प्रवर्तन किया दोस्तों? किसने किया? स्वामी हरिदास ने दोस्तों। किसने किया है? स्वामी हरिदास ने दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि तानसेन, बैजू, गोपाल आदि के गुरु कौन थे दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए स्वामी हरिदास के हरदास थे दोस्तों। किसके गुरु? तानसेन, बैजू और गोपाल दोस्तों। और भी इनके कई शिष्य थे, मगर ये तीन क्या है दोस्तों? प्रमुख है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए कि तानसेन के दामाद कौन? हाजी सुल्तान। याद रखेंगे, तानसेन के दामाद हाजी सुल्तान ने किस विद्या को नया रूप दिया या फिर किस विधा को नया रूप दिया था? तो ख्याल गायकी को इन्होंने एक नया रूप दिया था। किसने? हाजी सुल्तान ने दोस्तों। कौन थे हाजी सुल्तान? तानसेन के दामाद। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, जौनपुर का वह सुल्तान जिसने बड़े ख्याल का प्रवर्तन किया दोस्तों। तो बड़े ख्याल का प्रवर्तन किसने किया? जौनपुर का जो सुल्तान था दोस्तों, किसने किया? सुल्तान हुसैन सरकी ने दोस्तों। और देखिए जौनपुर में ही क्या है? अटाला मस्जिद दोस्तों, याद रखेंगे अटाला मस्जिद क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, संगीत की दृष्टि से लखनऊ घराने का स्वर्ण काल कहा जाता है। क्यों कहा जाता है दोस्तों? किसके काल को दोस्तों कि लखनऊ घराने को स्वर्णकाल कहा जाता था किस समय दोस्तों? ठीक, संगीत की दृष्टि से लखनऊ घराने का स्वर्णकाल कहा जाता है किसके काल को? तो वाजिद अली शाह के काल को, नवाब वाजिद अली शाह के काल को लखनऊ घराने का स्वर्णकाल कहा जाता था दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, आधुनिक शास्त्रीय गायन का पिता माना जाता, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, आधुनिक शास्त्रीय गायन का पिता किसे माना जाता है दोस्तों? तो किसे? उस्ताद फैयाज खां को दोस्तों। किसको? उस्ताद फैयाज खां को क्या मानते हैं दोस्तों? आधुनिक शास्त्रीय गायन का पिता मानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे आफताबे मौसीकी यानी कि संगीत का सूर्य कहा जाता है दोस्तों? किसे संगीत का सूर्य की उपाधि दी गई दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए उस्ताद फैयाज खां। जैसे कि हिंदी साहित्य का सूर्य कौन कहते हैं? सूरदास को दोस्तों। ठीक है, सूर सूर तुलसी शशि ना, तो ये इसी प्रकार से संगीत के क्षेत्र का मतलब सूर्य किसको कहते हैं दोस्तों? तो उस्ताद फैयाज खां को ये इनको उपाधि मिली थी दोस्तों। ठीक है, और उस्ताद फैयाज खां क्या है? आधुनिक शास्त्रीय गायन के पितामह है ना दोस्तों, तो इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? संगीत का सूर्य। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, नवाब वाजिद अली शाह के काल में सबसे लोकप्रिय क्या था दोस्तों? तो ठुमरी गायन दोस्तों। क्या था? ठुमरी नवाब वाजिद अली शाह के काल में सबसे लोकप्रिय था दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला है कि लखनऊ के मियां गुलाम नबी सौरी, देखिए इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, लखनऊ के मियां गुलाम नबी सौरी ने किसका प्रचलन किया दोस्तों? तो टप्पा शैली का दोस्तों। ठीक है, किसका? टप्पा शैली का। चलिए अगला क्वेश्चन, वाजिद अली शाह किस नाम से ठुमरी की बंदिशें तैयार करते दोस्तों? किस नाम से? देखिए वाजिद अली शाह भी ठुमरी लिखते थे, मगर किस नाम से लिखते थे दोस्तों? तो अख्तर पिया, ठीक, अख्तर मियाँ के नाम से दोस्तों ये लिखते थे, ठीक, उपनाम से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि वाजिद अली शाह के दरबार में कौन रहते थे दोस्तों? तो इनके दरबारी कौन थे दोस्तों? तो बिंदादीन, जो कि कथक कथक के कथक से रिलेटेड थे और कोदऊ सिंह दोस्तों, ठीक है, ये दोनों इनके दरबारी थे दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, कथक नृत्य में ठुमरी गायन का प्रवेश किसने किया दोस्तों? ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे दोस्तों कि कथक नृत्य में ठुमरी गायन का समावेश किसने किया दोस्तों? तो अवध के बिंदादीन ने दोस्तों। किसने? अवध के बिंदादीन। और बिंदादीन किसके यहाँ रहते थे? तो वाजिद अली शाह के दरबार में रहते थे दोस्तों, ये भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो हम घराने से भी वीडियो कल कल हमारा पूरा घराने से वीडियो होगा तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो क्या होगा घराने से संबंधित। तो आपको करना क्या है, अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों और बेल आइकन जरूर प्रेस करना, और ऐसे हमारे साथ लगे रहिए। आपकी हम UP SPECIAL और करंट अफेयर और उसके साथ में हिंदी हम जरूर कंप्लीट करवा देंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए thank you. और आपको बता दें दोस्तों कि करंट अफेयर क्लास अगर आप नहीं लेते हो तो डेली हमारी करंट अफेयर क्लास लीजिएगा, जिसमें हम टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। ज़्यादा बड़ी वीडियो होती नहीं है, दस मिनट के अंतराल की होती है, दस से बारह मिनट की होती है दोस्तों। उसमें हम टॉप ट्वेंटी वीडियो क्वेश्चन देखते हैं और पूरा एक तरीके से हम पूरा रिपीट करते हुए चलते हैं दोस्तों। तो चलिए thank you, और आप प्लेलिस्ट पे जा करके दोस्तों और भी सारी वीडियो हमारी देख सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।